कुछ टाइम पहले मैंने ये वाला वीडियो किया था जो आप सब लोगों काफी पसंद आया है जिसके लिए थांक यू सो मच लेकिन उस पड़ी को वीडियो में एक कुश्चन मेरे को बार बार पुछा जा रहा था अगर कोई आइफोन थाइलेंड से परचेस करके इंडिया में यूज करते हैं तो क्या उनको दिक्कत तो नहीं फेस होगी या फिर अगर वो आइफोन साओधी अरेबिया से परचेस किया गया है या फिर अगर वो जैपनीज वेरियंट है तो आईए इस वीडियो में पूरी वर्ल्ड कवर करते हैं डाइस कौनसी कंट्री से कैसा आइफोन आपको मिलेगा नमस्कार दोस्तों मेडम यामित टेक्नोलोजी की दुनिया में हर देनर कुछ नया सीखना चाहते हो तो यह चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए अब यह पर्टिकलर आइफोन 12 मैंने इंडिया से खरीदा है आइफोन 12 प्रो मैक्स मैंने खरीदा है दुबाई से और 14 प्रो मैक्स मैंने खरीदा है सिंगापॉर से अब हर कंट्री के आइफोन के बारे में बात करें उसके पहले मॉडल नमबर समझ लेते हैं अब अगर आइपोन 14 सीरीज की बात करें तो पहला जो मॉडल बनता है वो है यूएस एंड प्योटो रिको के लिए दूसरा जो मॉडल बनता है वो है कैनेडा, जिपैन, साओधी अरेबिया, मैक्सिको, गौम और यूएस वरिजन आइलेंज के लिए तीसरा जो मॉडल बनता है वो है for China, mainland, Hong Kong and Macao चौथा मॉडल बनता है रशिया इंड नेबरिंग कंट्रीज के लिए और पाच्मा जो मॉडल बनता है वो बाकी सारी कंट्रीज के लिए बंता है जिसको हम बुलाएंगे Global Version तो इन पाचोई versions में difference आता है उसके LTE इन 5G bands में कुछ feature differences होते हैं और कुछ physical differences होते हैं तो for example अगर bands की बात करें say for example Japan में कोई particular band है जो available नहीं है लेकिन वो particular band इंडिया में चल रहा है तो इंडिया में जब Japan वाला iPhone आप ले के आओगे तो जब भी उस particular band से आप connect करने के कोशिश करोगे तो signal drops होंगे लेकिन इसका मतब यह नहीं कि वो iPhone आप इंडिया में यूज ही नहीं कर सकते हो क्योंकि बाकी सारे bands उस particular iPhone के इंडिया में फिर भी चलेंगे तो कुछ bands चलेंगे, कुछ bands नहीं चलेंगे जिसके वे signal drop ज़रूर होंगे लेकिन इतने noticeable नहीं होंगे जिसके वेज़ आप smoothly use कर पाओगे उस particular iPhone को इंडिया में अब पता कैसे करेंगे, जो iPhone आपने खरीदा है उसका origin कौन सी country का है तो उसके लिए आपको एक model number देखना है जो आपके settings में उस particular iPhone के box पे भी आपको देखने को मिल जाएंगे तो अभी screen पे मैं आपको iPhone 14 सीरीज के सारे models के model numbers आपको दिखा रहा हूँ जिससे आप tally कर सकते हो कि कौन सा model number कौन से country के लिए बनाए तो वीडियो pause करके सारे models आप check out कर सकते हो और बाकी के models के बारे में अगर आपको जाना है तो उसकी भी मैं आपको link देखे रखूंगा description में चले तो अब एक-एक करके सारे iPhone के models discuss कर लेते हैं जिसमें सबसे पहले बात कर लेते USA model के बारे में तो इस particular model में आपको MM wave वाले 5G bands देखने को मिलेंगे अब ये bands आपको इंडिया में कोई काम के नहीं क्योंकि इंडिया में आपको MM wave का option मिलता ही नहीं है लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि USA से अगर आपने iPhone खरीदा तो आप इंडिया में उसको use ही नहीं कर पाओगे आप certainly उसको use कर सकते हो सिर्फ उसके जो कुछ bands है वो कोई काम के नहीं आपके लेकिन बाकी सब bands आप इंडिया में यूज कर सकते हो दूसरा जो difference है इस पर इंडिया में आपको e-sim only option मिलता है that is physical sim को option आपको USA के iPhone में देखने को नहीं मिलता है especially जब आपको iPhone 14 series की बात कर रहे हैं तो इसके सिवा USA के iPhone में कोई भी difference नहीं है आप USA का iPhone ज़रूर खरीद के इंडिया में आराम से यूज कर सकते हो लेकिन अब बात कर लेते हैं दूसरे model के बारे में तो दूसरा जो model है वो बनते है Canada, Japan and Saudi Arabia के लिए अब Japan का जो variant है वो आपको सबसे सस्ते में सस्ता देखने को मिलता है लेकिन इसके पहले Japan के variant में एक दिक्कत थी तो अगर उस iPhone का आप silent mode में डालते हो उसके बाद उसी camera का shutter sound off नहीं होता था लेकिन ये problem अब Apple ने remove कर दिया है अगर आप Japanese phone कोई और country में use करते हो other than Japan तो फिर उस iPhone को silent mode पर डालने के बाद आपको shutter sound सुनने को नहीं मिलेगा अब आप मेरे को ये पूछोगे कि जब ये issue already solved हो चुका है तो फिर Japanese variant का सस्ता क्यों है तो इसके दो reasons है number one कि ये trend चलता आ रहा है कि सिंस पहले से shutter sound का problem था इसलिए Japanese phone काफी सस्ते बेक रहे थे तो वो trend अभी भी चल रहा है even after वो problem solve होने के बाद भी and दूसरे main जो reason है that is Japan के taxes next path कले है साओधी अरेबिया की तो अगर आप iPhone साओधी अरेबिया से purchase करके इंडिया लेके आते हो तो क्या इंडिया में use करने में आपको कोई भी दिक्कत आएगी तो बिलकुल कोई भी problem नहीं है साओधी अरेबिया में आपको FaceTime भी मिल जाता है आज के तारीक में चले अब बढ़ते third model के तरफ that is China mainland Macao and Hong Kong तो China, Hong Kong and Macao में certain iPhone models में आपको dual sim का option मिलेगा लेकिन दोनों ही sims physical sims होंगे that is आपको e-sim का option इसमें देखने को नहीं मिलेगा हाँ अगर आप iPhone 13 mini या फिर 12 mini या फिर iPhone SE 2nd and 3rd generation या फिर iPhone XS खरीते हो Hong Kong या फिर Macao से तो उनमें आपको e-sim का option देखने हो मिल जाएगा तो यह तो हो गया एक difference दूसरा जो difference है that is Chinese iPhone में FaceTime audio disabled रहता है अगर आप कोई भी link create करना चाहते है FaceTime call के लिए तो वो भी आपका नहीं चलेगा group FaceTime भी नहीं चलेगा as well as Wi-Fi calling इसमें disabled रहता है लेकिन अगर वो iPhone आप चाइना से purchase करके इंडिया में लेके आते हो इंडियन Apple ID यूज़ करते हो तो इन में से कुछ functions या फिर सारे functions आप इंडिया में यूज़ कर पाऊगे तो Chinese iPhone आप जब चाइना में यूज़ करोगे तो आपको यह सब limitations देखने को मिल जाएंगे लेकिन बाकी सब countries में चाइना का iPhone आप आराम से यूज़ कर सकते हो लेकिन अगर emergency satellite वाले feature की बात करें जो आपको iPhone 14 सीरीज में देखनों को मिलता है वो आपको इन models में देखनों को नहीं मिलेगा अपको ऐसे भी यह जो service है फिलाल US and Canada से ही शुरू हुई है लेकिन अगर इंडिया में future में आता है तो ये वाले phones पे आप emergency satellite connectivity का option नहीं use कर पाऊगे अब चौथा जो model है वो है Russian उसके neighboring countries के लिए यह जो iPhone है वो governed होता है by Russian law as well as initial setup पे आपको उस Russian based apps इन में देखने को मिल जाते है और पाचमा जो model है वो है हमारा model that is जो इंडिया में आपको मिलता है दुबाई में मिलता है सिंगापूर में मिलता है इसके पहले के जो चार model के जो भी countries मेंने cover किये उसके सिर्फ बाकी के सारी countries में आपको ये वाला model number मिल जाएगा तो सबसे पहले बात कर लेते हैं UAE iPhone के बारे में तो दुबाई का iPhone अगर आप purchase करते हो तो उसमें आपको FaceTime नहीं मिलेगा as well as WhatsApp calling भी नहीं मिलेगा लेकिन अगर वो iPhone आप इंडिया लेके आते हो Indian Apple ID डालते हो तो इंडिया में आप FaceTime आराम से यूज़ कर सकते हो तो जैसे कि 12 Pro Max से मैं ने दोबाई से purchase किया है इंडिया में कि आप बहुत सारे countries में FaceTime में यूज़ भी कर पाया हो as well as WhatsApp calling भी यूज़ करता हो इस पडिलो फोन में अब UAE में आपको जो iPhone देखना हो मिलते है वो है TRA version अब अगर आपको ये चेक करना है कि आपका जो iPhone वो TRA version है के नहीं तो simple आपको आपके iPhone के Settings में आना है वहाँ पे आपको आना है General में General के अंदर आपको आना है Legal and Regulatory अब यहाँ पे आपको सारे Legal Compatibilities देख जाएंगे जैसे कि UAE का TRA version हो गया Singapore का IMDA हो गया Thailand का भी यहाँ पे आपको देख जाएगा Philippines का NTC हो गया तो ये सब आप यहाँ से आके चेक कर सकते हो Next बात करना है South Korea के iPhones के बारे में तो location sharing supported नहीं होता है South Korea में लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ Of course मैंने South Korea का iPhone यूज नहीं किया है लेकिन ये phone अगर आप इंडिया में यूज करते हो Indian Apple ID के साथ यूज करते हो तो location sharing इस particular iPhone में चल सकता है इसके सिवाए अगर आप Kuwait से iPhone लेके आते हो कोई भी problem नहीं है Thailand से लेके आते हो तो भी कोई भी problem नहीं है Singapore से लेके आते हो जैसे कि iPhone 14 Pro Max मेरा Singapore से Bindas कोई भी country में आराम से मैं यूज कर सकता हूँ So basically जिस भी country से अब अपना iPhone खरीदने का सोच रहे हो उस particular country के क्या limitations है वो आपको एक बाद study कर लेना है So अब बात कर लेके कौण सी country से अब अपना iPhone पर्चेस कर सकते हो तो personally speaking कोई भी country से आप कोई भी iPhone खरीद सकते हो India क्या कोई भी country में जाके वो iPhone यूज भी कर सकते हो Of course कोई features आपको कोई पड़ी को country में नहीं मिलेंगे इसलिए आपको पहले ये समझ लेना है कि कौन सा feature कौन सी country में मिल रहा है कौन सी country में नहीं मिला है जो मैं आपको detail में इस वीडियों बता चुका हूँ अगर वो feature आपके लिए बहुत ही important है या फिर not important है तो accordingly वो country अब choose कर सकते हो आपके लिए लेकिन as far as use is concerned या फिर as far as quality is concerned तो सारे country के iPhones एक बराबर है कोई भी problem नहीं इन सब iPhones में तो बस इतना ही था मुद्दा इन iPhones का लेकिन इन iPhones में कुछ और categories भी है that is locked है, unlocked है, open line है, GPP iPhone है तो ये सब आपको जरूर चेक आउट करना है और उसके लिए ये वाला वीडियो जरूर देखें बागी वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक और शेर जरूर करें चानल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें देखते रहे ओलोजिन टेकन इंदियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में